कि रिकॉर्डिंग का मैसिद गया गी नहीं हम लोग के पास कि तस्ट कंफर्म में एंद अधर ओके सब ठीक है सब्सक्राइब बाकि लोग आएगा तो बीच मिलेंगे तब तक हम लोग चलते हैं से चलो तो सब को फिर से ठीक है तो गुडिविनिंग किस बात की सब्सक्राइब पड़ेंगे मार्केट नहीं लौ में क्या पड़ेंगे सब्सक्राइब मार्केट नहीं लौ में हम लोग का डिसकेशन चल रहा है अभी पार्टनर्शिप आक्ट पार्टनर्शिप आक्ट 1932 जो चल रहा था वो खतम जब लोग का नहीं हुआ वह बाद में फिर से करेगा पर हम लोग अभी 1932 नहीं हम लोग बात करेंगे अन्यदर पारटनर्शिप आक्ट जो नीवली बना है मतलब बहुत ज्यादा पुराना न में बना हुआ है यह जो लॉव आज पढ़ेंगे यह 90 का नहीं है 2000 में बना हुआ है 2000 इंदसेंस 2008 2008-09 में यह जो एक्ट हम लोग आज बात करेंगे 2008 क्या असपास में आया है 2009 से रोल आउट हुआ है तो लॉव का नाम बताओ कि लिमीटेड लायबिलिटी पार्टनर्शिप अब लोग गुत तो देख रहे हो और मेरा आवास भी ठीक थाक से आ रहा है तो दिखकत नहीं होगा लंटी अगे लिबियअाग्ट्टी अट्टी पाट्ट मंस चीब बारे दर्मेटे सी बिजण में तो विय इंदा समय देलिगए जालका जो शे अगर प्रिवियस क्लासले सब्सक्राइव बारे में अगर याद है सब को आधे यहां पर फिर सी में इस्पेशल चाल एक डया है जब बिजनस के अंदर ना कमपनी वाला फिलिंगा टू ला सकता है करेंगे क्या की आसी स्टुन सभीक्यों क्टिफ एक कंपटिफ उड़ं का यह पå ऊटेफी करेंगे छाहलों को इसी बटीक्लर औब्जिक्ट टिब में जॉइन हैं जॉइन होते हैं मतब जॉइन हैं तुगेदर पॉर वॉन पतिक्लर और उसको एक इंस्ट्रूमेंट के त्रोल से बात देंस्ट्रूमेंट इन देंस पार्टनर्शिप डीड है न सब जैसे याद है आप लोगो आयान विश्वजीत और कौन था बीच बीच में चिराग आता था और स्नियाशिश भी आता था था है ना सब्सक्राइब करता था त तो जैसे सब्सक्राइब नहीं है मुझे पर पूर्वाला लीची और इदर हमारा बार्वी पूर्वाला प्यारा ठीक है मतलब जो है उस दोनों का डील हो रहा था वो बिजनेस कर रहा था पर अभी इन लोग का पार्टनर्शिप बिजनेस में एक चार चांद लगने वाला जैसे की पी डबलू सी के पी एमजी नाम तो सुने होंगे हां सर दिलाइट हां सर एन वाइड अनिस इनमें से मैक्सिमम जो कंपनी जैना मैक्सिमम जो बिजनेस है यह पार्टनर्शिप एक्ट एक्ट के तुरू से चलता है तो ज्यादा तर जो भी चार्टर्ट फाम है मतल अगर थोड़ा सो नजर डालोगे आसपास में आपको बिजनेस बहुत दिख रहा होगा आज कर आप जाओगे बना है और नाम पे लिखे भी रखते हैं अगर किसी ने भी कोलकाता में बाइपस के तुरू से कभी भी आना जाना करते हो या बड़ा बजार के इंदर कोई बि सब्सक्राइब लिखते हैं तो नाम भी रखा है बाइपस धाबा एल पी ऐसा कुछ रॉष्णी मुझे बिता सकता है रॉष्णी उस रस्ते से आना जाना जरूर करता होगा रॉष्णी ऐसा है ना कहां पर बना वहीं तो वह चिंग्री गाटा बाइपस चिंग्री गाटा बिजनेस टाल कि एल पी चानाम टमोने नहीं रेस्टोरेंट अनाम बाइपस धाबा और वह अपने नाम के पीछे क्या लगा कर रखा है एल लपी देखें कि अगर ऑनलाइन में मिल जाए तो मैं आपको दिखाऊंगा तो यह एल बनने के पीछे का रिजन क्या है और यह एल बिजनेस अपने आंको लेल बी में बदलते हैं और वी लॉर्पी में फरकते है और बढया है इस एक काथ कूप इर्फ यह को K चलिए देखते हैं कि LLP Act कहां कहां तक फैला हुआ है और क्या पढ़ना है हम लोग लोग के अंदर तो बिसीकली सब्सक्राइब के अंदर मेनिंग और कॉंसेप्ट आडवांटेज चारेक्टरिस्टिक्स और डिफ्रेंस विद आधर फॉंस और और बेसिकली एलल्पी इस पार्टनर्शिप बिजनेस यह तो भूला नहीं है और पाटनर्शिप बिजनेस का जो रूल्स रेगुलेशन्स है वह एलल्पी के अंदर भी है बट सब्सक्राइब को कुछ एक्स्टा एडवन्टेज और एक्स्टा कारेक्टर भी बोल सकते आप मतब एलल्पी है तो पार्टनर्शिप बट फिलिंग्स कैसा आएगा पेलिंग्स लाइक कंपनी आएगा जैसे आप कंपनी बिल्ट करके बै पार्टनर्शिप फॉर्म करना कंपनी आसान है ना ऐसे आज के डेड़ में 2013 कंपनी आक्ट आने के बाद जो लोग क्लास भी किये होंगे उनको पता है आफ जिन्हों नहीं किया तो कंपनी बिजनेस में बहुत होते हैं जो पार्टनर्शिप बिजनेस में थोड़ा कंपनी तो दो देखते हैं जोड़ा से नजर देखते हैं चलो देखते हैं क्या क्या एल्ल्पी में मिलता है बाइपस दावा जो नजर में तो बहुत बढ़ाया है यह लॉकडाउन के बाद ज्यादा निकले नहीं तो शायद क्योंकि फेमस लोकेशन में है आई थिंक दिख जाए यही है दिस वान है यही वाला यह बाइपस के साइड में दिखता है यहां पर एल्ल्पी कहीं तो लिखा होता है अब मुझे देखनी रहा है इसमें है यह एक्टम एक्जैक्ली यह बाइपस के पास ही है और यहां पर लिखा होता है बाइपस धावा एल्ल्पी लेमिटेट लिएविलिटी पार्टनर्शिप ठीक है चलो सब कुछ फेमस देखते हैं आप लोगों की जैसा कनेक्टेड बि वी दबलू सी एंसर लिए फॉर में काम करने का इच्छा बहुत लोग रखते हैं लिए प्लू सी क्या इल्लपी है सर्व कहां पता चलेगा कहां पता चलेगा मिल गया मुझे यह देके सब अब लोग जनते होना साथ बीग फफॉर फार्म जो वीग फटल आड़िट वाम यह वीग फटलैंट व्होंत से जाने जाते हैं अब नहीं हो की नहींन प्टली अपने आपको यलिल्पी के तरह ही वहुत बड़ा बिजनस है फीड़ सी ऐसे तो यह यूए यूगे का बिज आल ओवर दी वर्ड एक सो वान फिफ्टी सेवन कंट्रीज में इसका बिजनेस है मैं सुभी किसी क्लास में कंपणी लॉग क्लास में बता रहा था कि फिर से बता रहा हूं सब देखो विए लिए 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 पाटनर्शिक यह दिखाई दे रहा है दिख रहा है तो बढ़े बढ़े बिजनेस आजकर एक तरूसे बन रहा था जैसमें से पीड़्यू सी एक है जू मैंने अभी आपको दिखाए अब इससर्द दिखाने के पिछे का बज़े क्यों है सिर्फ पढ़ाई कर रहे हैं अगर उसका प्राक्टिकल लाइफ में यूस हमें देखने को मल जाता है तो मुझे लगता है कि ज्यादा करता है इसलिए मैं आप लोग को दिखा दिया कि हम लोग यह सब रियल लाइफ में बहुत सरा जगा में देख सकते हैं तो पीडबलूसी अपनी बिजनेस को बता रखा है और बनने के लिए इंडिया में मैक्सिमम चार्टर्ट फाम एंटीक है और दीरे-दीरे बन भी रहा है नॉर्मल जो भी पार्टनर्शीप बिजनेस चल रहा था वो सभी को द एक पार्टनर्शीप बिजनेस जो पाटनर्शीप आक्ट 1932 से चल रहा था या फिर जो न्यू बिजनेस पार्टनर्शीप में बन रहा है या थो सब्सकर बिजनेस था उसकोष फोलू नगा आजकल बदला जा रहा अब इसके पीछे का बज़ाई धूडने के लिए तो हम लोग क्लास में जॉइन हुए सब तो चलो सर बज़ाई भी धूडते हैं और पता भी करते हैं कि कहां क्या बात है तो मिनिस्ट्री आप लौ और जस्टीस 9th January 2007 को नोटिफाई किया LLP Act 2008 को मिनिस्ट्री आप लौ और जस्टीस 9th Jan 2007 को नोटिफाई किया LLP Act 2008 को और पार्लामिन पास्ट लिमिटेद लिएबिटी पार्टर्शिप बील ऑन 12th of December 2008 को इस प्रियसे इंपोर्टेन्ट थे हाँ सर्था इंपोर्टेन्ट है बीकॉज कब आया है क्या है हिसका हिस्ट्री बहुत है अब अदुक्य प्रेसिटक आप इंडिया जैसे आप सभी को पता होगी हर एक लौ इंडिया में जो भी लौ आता है ठीक है तो कि उसके पीछे प्राइम मिनिस्टर्स लेबल में फिक्स जरूर होता है बट प्रेसिजेंट के हाथ में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लेम हो रहा है आप लोग के पास ख़बर होगा फार्म बील हैं सर्फ फार्म बील कंट्रोवर्शियल है इतना भी आज के डिट में कोबीड में थोड़ पर फिर भी इसको लेके एक बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट चल रहा है आप लोग के पास ख़बर है सब्सक्राइब नहीं करना चाहते कभी में क्लास में बात किया था फार्म बील पे जब कॉंट्रोवर्शी बहुत टॉप लैबल में चल रहा था तो लेकिन करेंट ली कि जो भी बिल बनता है जैसे कि यह पार्टनर्शीप का बिल बना था दिसंबर 2008 को और फिर प्रेसिदेंट आफ इंडिया थे बिल उन 7th आफ जैन 2009 और कॉल आज दी लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनर्शीप टुटाउजन एट नहीं पी आक्ट जो है सर यह एक्टिक मतलब एक लॉप लॉप फिर उस लॉप पूरा भारत में है इसको ज़ोर से बोलो कि हां पूरा भारत में अप्लिकेबल वह है क्योंकि अभी भी कुछ हिस्सा है जिसको लेके 1947 के बाद से कुछ dispute रह गया है जैसे एक हिस्टा का नाम बतावसर जिसको लेके dispute रह गया है कि वो भारत का है नहीं है इसको लेके एक चर्चा एक पुराना गलती है पुराना जो government हम लोग का जो भी सर्कार था कश्मीर का issue very good sir you all understand कि कश्मीर हमारा है या नहीं है इसको लेके actually अगर आप इतिहास ढूंडोगे अगर आप history में जाओगे तो भारत तो इतना है वो तो पाकिस्तान को हम लोगों ने थोड़ा सा अलग कर दिया है विकॉस पाकिस्तान चिला रहा था जहमिला हो रहा था 47 में British भी इसमें आग्ड में एकदम घी डाल दिया और पाकिस्तान भी थोड़ा सा मौका मिल गया मैं बस अब लोगों को इसलिए बोल रहा हूं बिकॉस यह होल आफ इंडिया बोलने की पीछे वजए क्या होता है जरूरी थोड़ी होता है कि होल आफ इंडिया चिला-चिला के बोलो अरे लॉब बना है तो पुरा भारत के लिए ना ये जो पाकिस्तान का एरिया है ये पाकिस्तान का एरिया को सारी थोड़ा सा बढ़ा है यहां से यह पाकिस्तान जो बना है इसको छोड़ दिये भारत ही हुआ जाता है और乾 cocktail को लाहोर सहर आप लोग राम जी का दो कुत्र थे लॉब एन कुश तो इसको अच्छी नाम हुआ गरता था लाबोल ठीक है लाबोल को बाद में चेंज हो गया लाहोर ठीक है यह लॉब का सहर है लाहोर ऐसे बहुत सारा कहानी यह मैं आपको बोलूंगा तो आप आगल हो कश्मिर यहां पर है यह वाला हिस्सा यह लेघे रखा है इसलिए अब यह बाकी कश्मिर आप देख रहे हो इंडिया अब सवाह है कि लेकिन इंडिया क्लेम करता है क्लेम करेगा कि उन्हीं सेर ऑलवेज कश्मीर इंडिया का रहा है अगर आप 5000 साल पॉलाना हिस्ट्री विए कश्मीर का मतलब जानते हो सर वाट इस दीमिनिंग और कश्मीर कश्यप रिशी एक बहुत फेमस रिशी वा करता है सर हमारे देश में जैसे रिशी मुनियों का देश माना जाते है ना भारत और ऐसे कहा जाता है कि वी अल्लार डिसेंडेंट आफ रिशी आप जैसे हम लोग जब भी पूजा-भगेरा होता है तो हम अपना गोत्र करते हैं करते हैं पूजा के टाइम पर गोत्र करने का एक रिचुल हैं हमारे पर स्पेशले इंदू जो भी हिंदू रिलीजियन फॉलो मैं आपको भी धरम का शिक्त नहीं दे रहा उसा है यह पूजा के टाइम पीश्टे कि गोत्र बताएं शादी की टाइम पर पूछते हैं क्या मैं सही बोल रहा हूं अब जब भी लॉव बना जाता है तो लॉव बहुत सरा लॉव ना कश्मीर के लिए ना शोड़ा हुआ था पैसेंट ली कौन से सेक्शन आया सर जो कश्मीर का पूरा कश्मीर को भारत का बनने के लिए बाध्धर कर दिया section बोलो एक section अभी लागू हुआ ना जो section इसमें लागू था उसको हटाया गया यह recent government यह काम किया कि कश्मीर भारत का दुसरा कोई भी स्टेट से अलग नहीं है जो पूरा भारत में चलता है वो पूरा कश्मीर में भी चलेगा पूरा कश्मिर इवेन विट पे ओके आज वेल आज अक्साइचेन कौनसे सेक्षिन है 370 370 अब ये 370 सेक्षिन को जब विद्रॉल कर लिया जिसके कारण कश्मिर को special status मलता था वो special status हटाया गया और special status हटाने के बाद ये भी एक problem है ये भी कुछ बंग बिंगॉल से ही बिलॉंग करते थे शामप्रशर मुखर जी उनके बहुत famous कहां नहीं था मतब कहबत है मैं बाद में एक बार देख रहा था वो कहते हैं कि एक देश में दो निशान दो प्रधान नहीं होना चाहिए देश एक है तो फिर कश्मिर का जंडा लग क्यों है ऐसा special status क्यों देना है किसी को जो भी हो सर्थ देश अगर एक है तो फिर जंडा भी एक होना चाहिए नियम भी एक होना चाहिए एक देश में दो जंडा दो नियम दो प्रधान तब दो दो उसका मिनिस्टर लग हमारा मिनिस्टर लग ऐसा नहीं होना चाहिए यह बना जाता है यह बात आप लोग हर चीज़ में देखने को मलता है आज कल आपको हर जगा में देखने को मिलेगा अप्लिकेबल टुदी होल उफ इंडिया अगर आप कुरानी दिनों का लॉग का किताब दो तीन चार साल कुराना जाओ आपको वही देखने को मिल जाएगा लॉइज अप्लिकेबल टुदी होल उफ इंडिया एक्सेप्ट इस पढ़ पढ़के हम लोग बड़े हो गए लेकिन आजकाल हमें यह बोलने का जरूरत नहीं पढ़ता कि एक्सेप्ट इस्टेट्स अब जुम्हें कश्मिर यह वाला सीचुईशन आजकल खतम हो रहा है और होना भी चाहिए ठीक है होना भी चाहिए सर क्योंकि इसमें देश का बैलन्स बिगड़ते हैं ऐसा कभी नही देश जो है वही है ठीक है अब क्या बताओ सर आपको मैं अभी हिस्ट्री बताने बैठो ना तो आप लोग भी पागल हो जाओगो आप बोलोगे सर लौ पढ़ाना चोड़के आप हिस्ट्री पढ़ा रहे हो लेकिन सर क्या करे कुछ बाते इतना जुड़े होते हैं आपको भी पता होना चाहिए कि इसको अप्ली के बिल्ट फॉल फिंडिया बोलने का जरूरत क्या था यह मेरा पहला सवाल है आपके सामने कोई मतलब होता है एक लाव बना है कुदा देश के लिए उसको फिंडिया बताने का जरूरत किस चीज़ में आ जाता है लाव बनेगा तो इसके लिए नहीं उसके लिए नहीं ऐसा करेगा क्या मतलब कुछ चीजों में रहता है तो उसके लिए लाव में बताना पड़ता है होल आप इंडिया में अप्लिकेबल है तो आप लोग बात को समझ रहे हो ना सर मैं क्यों बोल रहा हूं यह सब थोड़ा बहुत ज्यादा इसे में जाएंगे तो वापस नहीं आ पाएंगे इस एक्ट अस बीन एक्टेट तो में प्रोविशन फॉर्मेशन और रिगूलेशन ऑफ एललपी और मैंटर्स कनेक्टेट वीडियर विद इंसिदेंटल देर्टू देर्टू देल प्लोगों को फर्स्टीजूल दील स्व राइब जैसे एक बिजनेस को पार्टनर्स तो तो कभी नहीं हो सकता तो वान और मोर पार्टनर्स साहे दो हो दो के जगा वीबोला हुआ है कि limitation 50 partners एक business का partnership में maximum हो सकता है यह unlimited भी गुआ करता है सच कुछ बोला नहीं है कहीं पर भी कि maximum कितना partner हो सकता है फिर फिर इसको maximum आपको 50 partner बनाने का मौका देता है क्योंकि यह सब companies के साथ भी connected है इसलिए partnership के बारे में companies भी बोलते है इंडिया का जो भी बिजनेस एरिया है ना उसको देखने वाला जो ऑसरेटी है तरीज मिनिस्ट्री ऑप कॉर्पॉरेट अफेर्स के पास पावर है वो कर सकता है अगे आगे सब बात करते हैं सब्सक्राइब करते हैं इतना दिन से जो लोग कंपनी लॉग पढ़ते हो आल्रेडी या पढ़के आये हो देनों कि कंपनी में यह कॉंसेट बहुत होता है आ लिमिट्टेद लभलिंटी कंपनी आंस जो लोग कंपनी यूप पढ़ चुखे हो जो नहीं पढ़े डोह पढ़े वुटाम्स में पढ़ेगा ईसवां से है कि एक लीमिक लिड़ाइब यौवडिली टीक यह वर्डलुं कंपनी में पढ़ते हैं आना सां बोलो कमपनी में लिमिटेट लाइबिलेटी वर्ड हमेशा हुआ करता था यह सब्सक्राइब जो लोग पढ़ चुके हो जस्ट चल में कि अधे हाना कुछ तो बोलो तो आयान रोश्नी जोती लोगों तो पता होगा तो अमा कंपनी में लिटेट लिएबिलेटी वर्ड होता है यह सब्सक्राइब बूलो ना यह सब्सक्राइब यह वर्ड आजकल पाटनर्शिप में भी मिल रहा है इस लिए मैं बार बार तब से कि पाटनर्शिप बिजनेस को जब कंपनी वाला फिलिंग आ जाता है ठीक है तभी इस एलल्टी का में सक्सेस है तो सब्सक्राइब लिमिटेड लाइबिलेटी वर्ड ही इसका मतब हार्ट आप डिस एक्ट है वेट करो मैं अभी बताता हूं इवन इस लिमिटेड लिमिट सब्सक्राइब फिलेट वॉट कोई भी नॉर्मल्मल फाम मतलब जो नार्मल पाट्ल 짧ं सकते हों इसके बार में मतलब पाट्नर्शिप एक नाइट है उसको नाइटीन थर्टीट्व में बला है cat कर रहे थे उस तरह हुआ था उस तरह का जो भी फाम है अभी भी इंडिया में है अगर उसको एलेल्पी में कनवर्ट करना है तो उसका जो भी डिलिंग से वो शेकेंड शीडूल में बोला हुआ है एलेल्प टॉटाउजनेट में अगर आपका कोई प्राइवेट कंपनी है अब उसको पब्लिक कंपनी सर अनलिस्टेड अनलिस्टेड मतलब अनलिस्टेड में स्टॉक मार्केट में लिस्टेड नहीं है पर पब्लिक कंपनी है जैसे ऐसा कंपनी होता है क्या जो स्टॉक मार्केट में लिस्टेड नहीं है फिर भी पब्लिक है ऐसा कंपनी के एक्जांपल कोई यह पबलिक का श्यारओंडिंग है कंपनी में ऐसे कंपनी जो है तो पबलिक पर सर स्टॉक मार्केट में लिस्टेड नहीं है तो उसको लोग बोलते अन लिस्टेड पब्लिक सब्सक्राइब तर बहुत चला है मैं आपको एक बताता हूं है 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 कि हटको डिस यह होगा क्या यह हटको के बारे में सुने हो जाग है प्पर न्यूटाउन वगेरा जो है यह विस्पिंगल गॉवर्मेट का एक कमपणी है थेकले यह देख सकते आप गॉवर्मेट आव इसका उनर है इसका मतलब यह पबलीक है यह जो कंपणी का नाम में बोल रहा हूं इफन यह भवन भी आप लोग न्यूटाउन में देखें देखें की नहीं देखें न्यूटाउन में जो कोलकाता गेट बना हुआ है एक रेस्टुरेंट है उसकोलकाता गेट के ऊपर विश्व वंगला गेट उसके पास यह हाटकोव भॉबन आपको दिखेगा तो बेसिकली यह जो हाटकोव भॉबन है एक्षिली पूरा जो पूरा इसको बोलते हैं अन लिस्टेट का है और भी है जर एक हटको है जो स्टॉक मर्केट में लिस्टेट बिया नहीं है फिर भी स्टॉक मार्केट मेरे डिसकेशन में आहीं जाता है विकॉज स्टॉक मार्केट का चर्चा में कहीं नहीं करी लेता हूं भाउजिंग आरवन डेलम्मेंट कार्पोरेशन यह कौन सा है लिजुन डली है रहा है गवर्मेंट आएंडिया का है फैरन और वपवक्राइशन सा आप देख सकते हो बोवर्मेंट और इंडिया Ministry of Housing and Urban Affairs और यह Stock Market में लिस्टेड है यह वह Housing Urban Development Company Corporation है but this is a Stock Market Listed Company सर बिसिकली Real Estate Line में काम करते हैं और इस Company का Shares Market में लिस्टेड है जिनको भी Share खरीदना बगरा होता है वो यह Share खरीद सकते हैं ठीक है लेकिन सर आप हाट को यह जो हाट को वेस्ट रंगल गावंडमेंट का था वह भी पब्लीक है विकाज वह भी सरकारी है बेट वो लिस्टेड नहीं है अई होप सर लिस्टेड और अनलिस्टेड का फरक आप लोगो समझा रहा है इस थोड़ा मुझे प्रैक्टिकल पता था तो मैं आपको बताया ल जैसे पूरा वेस्ट पेंग और में एक कंपनी इलेक्रिशी डीस्टिवूट करता है क्यालकडए कलकड़ा सप्लाई को चोड़के और एक कंपणी है डव डी असी बी सीट इसी इल लाइए नाम सेले हो बनी है वेस्ट पेंगाल स्टेट इलेक्रिसिटी डिस्रिबूशन कॉर्पोरेशन लिमिट इसका भी रेविन्यू है अब देख सकते हो ओनर कौन है वेस्ट मिंगॉल स्ट इलेक्रिसिटी ने बेख सकते सा चैरमें मैंचिंग डिएक्टर सांतनु बोश आयेस है प्रोड़क् इस इस टाट मार्केट लिस्टेड ये संजीब का कंपनी यह ओप यूप यू नो सब आरपी संजीब का गुप जो बहुत ही फिमेंस बिजनेस मैंने हमारे कुलका था का तो इसका शेयर मार्केट में होता है अब देख सकते हो इवन लास्ट वान इयर बैक अगर किसी ने इस टाट में इन्विस्ट किया था वह साथ सो चल रहा था वी आट सो चल रहा है ठीक एसा बस आपको आइडिये जनेरेट करनी के लिए मैंने शेयर वगेरा का एक्जम्पल दिया ताकि आपको मैं लिस्टेड और अनलिस्टेड के बारे में बिता सकूं तो जो स्टॉक मार्क य होता है उसको कहते ऑनलिटेट तो बाकी पब्लिक सरकार चीछे का पैसा हो उसी को कहते है तो इस तरह का only को कमपपणी को हम लोग के त्सक्राइब में चैशन में टेल किया गया है इस पर्टिक ओलर्डेट में सेक्शन है और चार शीजिल के बारे में कहा गया एक एक शेडूल में किस सेडूल में किस बारे में बता गया है sir that is the area ठीक है अब सब क्या कहना चाहते हो चलो सर आगे बढ़ते हैं ठीक है बहुत सारा point है ministry of corporate affairs and register of companies are interested with the task of administering LLP Act 2008 the central government has the authority to frame the rules with regard to LLP Act 2008 and can amend them by notification in the official gadget from time to time ministry of corporate affairs and the register of companies particular LLP Act जो भी काम है उसको administer करता है यह MCA काउन है सब पूरा भारत में जो भी business चलता है उसको देखने वाला एक ministry का authority है सर दिखाऊना कौन सा authority हम भी देखना जाते हैं चलो सर देखने जाते हैं हम लोग MCA MCA portal में चलते हैं ministry of MCA.government.in ठीक है company LLP master data अच्छा चलो home home पे चले गए दिखाई दिया आप लोगो कि दिखाई दे रहा है ना सर्कारी साइट है मोधी जी का vaccination दिख रहा होगा है ना तो गौर्वर्मेंट सेंटल गवर्मेंट के साइड में आपको हमेशा rolling party का दिखता होगा ठीक है तो यह देखो सर यह ministry of corporate affairs है और इस corporate affairs के अंदर आपको acts and rules जो इस particular act के अंदर maintain होता है उसका details भी आपको पता चलेगा ठीक है यह देखो साथ लिस्ट आपक्त तो क्या-क्या एक्ट इस particular mca देखता है उसका rules यहां पर पूरा details भी आपको देख रहा होगा कंपनी जेक्ट 2013 वो तो देखेगा ही साथ मैं आप देख सकते हो लिमिटेट लाइबिलेटी पार्टनर्शी तक 2008 है मैं आपको government के साइट में लेके आ गया सब्सक्राइब लोग को समझ में रहा है ना लिमिटेट लाइबिलेटी पार्टनर्शी पैक्ट जो हम लोग करेंट भी डील कर रहे हैं तेक है डट इस और आप लोग चाहो तो जाकर यहां पर चेक कर सकते हो ग्यूमोर में जाकर और डिटेल्स देख सकते हो कि क्या है अक्च्वल में यहां जिसको लेके आप लोग को आगे आगे काम चुब भी करना हो ना इसी के थ्रों से करना हो जो भी आपका एरिया और एक्सपर्टाइज हो इस आधी इंपोर्टेंट एरिया फॉर बिजनेस लॉग परपस अब्यूसले अब्यूसले हर चीज में आपको एंशी का ही डेटा चाहिए ना एंशी सब चीज देखता है काम है कि आपको वर चीज के डेटा उसी के पास बताना पड़ेगा इंसल्विंसी और बैक्रप्सी कोड 2016 इस अलसो ठीक है अब सारा का सब्सक्राइब लोग अभी नहीं बढ़ते हो पर चाहिए आप इंटर्मीडियेट में हो या फाइनल में हो तो पढ़ी बिजनेस का बात है और अब लोग अभी इसी का एक एक्स्टेंडेट एक न्यू पैटर्न यह भी पार्टन पार्टन पाटनर्शिप जो अभी पी काम करता है चार्टर्ड अकॉंटेंट्स हैं 1949 आप देख सकते हो देट इस अलसो डिल इंसी एक्ट हम लोग सब सीए का स्ट आप है लोग यह दा कॉस्ट और वर्किंग अकॉंटेंट्स आग्ट दिखाई देरा इसा जो लोग सी एमें का पढ़ाई करते हैं यह यह जो लोग सीएज पढ़ाई कर रहा है जो सीए सीए में तीनों पढ़ाई कर रहा है से भी कोई-कोई है 1980s नाइंटीन इस सोसाइटी आल्टिमेंट्टी चाहिए आप LLP पढ़ो या कंपनी जाट डिलिंग्स का अरिया डिपेंड करता है एंसीए के ऊपर ओके ओके सर चलो सरा आगे बढ़ते हैं यह देखा सर्थ यहां पर कितना सुन्द दिखा हुआ है अपर इसको बात में चेंजिस आया और नियू आप्ट बनाया गया उसका नाम दिया गिया सर्थ फंपर इसक्ट रटीन and the limited liability partnership of 2008 and other allied acts, rules and regulations framed mainly for regulating the functioning of the corporate sectors in accordance with law in order to simplify the compliance procedure and provide consolidated information on applicable acts, rules and regulations to the stakeholders MCA has launched ebook of 10 acts and applicable rules and regulations for companies and LLP administered by it modern data है जो भी चाहिए होता होगा company क्या कर रहा है सरकार क्या कर रहा है you will get to know everything not just आपकी school या institute के किताब आपके सिर्व institute के किताब ही नहीं सर्थ आप यह लाइपने सरकार यह डेटा निकालो जो विए अपड़ेट हो रहा है जो लोग प्रैक्टिसेनर है जो लोग प्रैक्टिसेनर है जो लोग यह लोग इस सबसे डेटा निकाल के पढ़ते हैं आप भी पढ़ना चालो पर तो सर् तो फिर फिलिंग भी होना चाहिए आपके अंदर तेके सर बाद में कर लेंगे आप आगे बढ़ते रहों ठीक है सर अब लोग आप लोग कहीं कहीं बार गुस्सा हो जाते हो मेरे उपर मुझे पता है क्योंकि मैं अब लोग को इतना कहानी में लेके चला जाता हूं आप इसका जरूरत क्यों हो गया ऐसा क्या बात हो गया जो पुराने पार्टनर्शिप एक में नहीं था जिसको एलल्पी का जरूरत पड़ गया ध्यान से सुनना सर बहुत भाइडल पॉइंट है दे लाओमेकर्स एंविसेज दे नीट फॉर ब्रिंगिंग आउट न्यू लेजिसलेशन फॉर क्रेशन आप दी एलल्पी तुमेट विद्टी कंटेंपुररी ग्रोथ आप इंडियन एकोनोमी हर बात एक जगह में जाके रुख जाते हैं और वह बात है इंडियन एकोनोमी कि यह जो आप लोगे इतना मेंनत से पढ़ाइक कर रहे हो इसा बढ़ाएक करके जौब पाना आए ना बिजनेस करना है करना है क्या मैं सही बूल रहा हूं तो आपके पास ऑप्शन ही क्या है कुछ करने के लिए या तो आप अपना बिजनेस करोगे कोई भी बिजनेस कर सकते हैं नौट जस्ट कि सिये में करके सिर्फ आम ही ओपन करते हैं ऐसे बात नहीं है हमारे दिसमें ऐसे बहुत सरे हैं जो सुनी होंगे आप लोग राकेस जुन्जुन वाला इंडिया का मुस्ट पॉबली टॉप ठर्टी तर्टी ए ठरीचेस परसंट में से एक हैं यह आज तक कोई बिजनेस नहीं बनाया अपना कोई फार्म भी नहीं है सिर्फ लोगों की बिजनेस में इन्वेस्ट किया और इन कुमार मंगलम बिडला नाम तो स्नुहँाँए singers इनको संभ नार्थ कहिसर्ट कुमार मंगलम प्रैव्बहूत से बहुत सरा है चार्ठर्ट का मैं यह act को नहीं कर सकता बहूं बोलके अνवा बहुत सारे नहीं है पिर भी मतलब आपके पास यह मोतिलाल वुस्वाल जो फेमस स्टॉक ब्रोकिंग कंपनी है यह भी मोतिलाल वुस्वाल जी का है यह भी चार्टर अकॉंटेट तो जुरूर नहीं कि सभी कोई एकडम ट्राडिशनल होए में फार्म उपेन करके बैठे फा इकोनोमी में डेवलोमेंट बने देश की प्रगति हो देश में डेवलोमेंट हो देश में बिजनेस हो इन सिंपल इंडियन एकोनोमी जब तक ग्रोथ नहीं होगा तब तक आप लोग कहां जाओगे सर इतना सीए इतना सीए में इतना सीएस का जरूरत क्यूं होगा जब तक करदेश में बिजनेस नहीं होगा तब तक नहीं बन सकता चाहे business government के थुरू से आए चाहे business private के थुरू से आए और हम लोगों को पता है कि मुझे मिल जाएगा मुझे एक लाग का सैलरी मिल जाता है बाइस और कोच नहीं बिजनेस से आते हैं और बिजनेस करने के लिए एक माइंड से डप और एक एंटर करने क्या बूले सा मतलब ऐसे एक एंवरेंटमेंट जरूरी है इको सिस्टेम जब तक उस देश में नहीं बनता है ना वह वाला देश में डेवलोम्मेंट नहीं आता इंडिया में बना है क्या यह सथोड़ा बहुत स्टार्ट हुआ है समझा सकता हूं कि ऐसे नहीं नहीं आ गया नीट आने के पीछे कुछ ना कुछ रिजन है ठीक है आज इंडियन एकोनोमी ग्लोबल एकोनोमी का वान ऑफ दी बेस्ट एक जाना जाता है हमारा पॉपुलेशन प्रेशर जरूर प्रॉब्लेम करता है पर 138 क्रोड के आवादी है ओल्मोस्ट जीडीपी 3.05 ट्रिडियन का है जीडीपी रैंक में हम लोग वर्ल में शिक्स है जीडीपी ग्रोथ में हम लोग थोड़ा सा पीछे जा रहे हैं सबसे मुश्कील रहे से हमारा पर कापिटर जीडीपी मतलब जीसे साब से हमारा पॉपुलेशन है उस हिसाफ हम लोग का gross domestic product या पर जो भी produce हमारे देश में manufacturing होना चाहिए उतना level पे नहीं होता ठीक है और चाहिए GDP by sectors, industry sector अभी बहुत पीछे है सर सिर्फ 25% है agriculture में 16% of GDP आता है manufacturing से 14% service sectors में इंडिया अच्छा कर रहा है ठीक है तो यह सारा का सारा सेक्टर जब मोटा मोटी 30-40% का growth देना चालू करेगा तो इंडियान economy में एक बहुत इच्छा improvement रिखेगा और जो दिख भी रहा है सर आज करें सर कैसे पता चला पर एक data शो करतें आपको recently यह अपना ICMI है न सर मतलब CMA Institute मतलब आप लोग के लिए बता रहा हूं क्योंकि not just CACS TMA Institute is also there need बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और उसका जो data यह देखो से recently TMA campus placement type drive जो हुआ है इंस्टिटूट से सारा भारत से लास्ट 40 दिन में last almost 40-50 days में more than 400 cost accountants had placed in various reported companies आप देख सकते हो सभी company का नाम लिखा हुआ है कोई प्रो है ITC है सिटको है गोल्ड में सेचेस है एक है सभी फान मतलब टॉप लेवल companies 45 days में बना है ongoing campus placement में इस साल जो लास्ट यह से कहीं गुना जादा हुआ है इवन ऐसे pandemic situation बेभी highest package जा रहा है से 22-23 लाग का मैं आपको इंस्टीट के साइट में जाके बता रहा हूं कोई नया बात नहीं है किसी-किसी कंपनी में पांच qualified किसी में एक qualified किसी में दो qualified मतलब नीड बढ़ रहा है मैं जिस आपको यह कह रहा हूं कि नीड बहुत जादा हो रहा है इवन सिटको में तो देखो 13 qualified cost accounted मांगा है कई पूने में कहीं मुंबई में कॉलकाता में भी हुआ है यह देखो कॉलकाता campus में भी हुआ है बहुत सारा मुंबई campus चेनने campus तो सर कहना क्या चाहते हो सर कहना मैं कुछ नहीं चाहता है मैं बस कह रहा हूं कि यह जो यह जो movement है ना सर यह movement इसलिए है क्योंकि CACCMA में business के लिए need बहुत है और इंडिया में business growth है तभी जाके placement हो रहा है और यह placement के पीछे यह सब law अगेरा भी है क्योंकि यह सब law आपी लोग जानते हो अब बाकी लोगों को उतना पता नहीं होता है तो that is the reason कि इंडियन economy का growth जो है जो यह समझ ले उसको समझ में आ जाएगा act का जरुरत क्यों पड़ता need has been felt for a new corporate form that would provide an alternative to the traditional partnership with unlimited personal liability अभी मैं आपको बताता हूं सर लिमिटेट लाइबिलेटी वर्ड क्यों आया है ध्यान से सुनना पुराने सिस्टेम में क्या होता था कि आपका जो 1932 था ठीक है ध्यान से सुनना दो मिनिट दो मिनिट बताऊंगा जो 1932 और 2008 बाला जो LLP है इसमें इतना ज्यादा फरक क्य हो गया पुराना पार्टनर्शिप में ऐसा क्या मिसिंग है जो ड्यू पार्टनर्शिप में मिल रहा है 1932 पार्टनर्शिप एक्ट और 2008 लल्प एक्ट दो मिनिट का बात है सर पुरा का पूरा कॉंसेप्ट अभी का भी क्लियर हो जाएगा आप लोगों कि ध्यान से सुनना सब करी कंपणी बना लेते हैं चलो सब बिल्डिंग बन गया बिल्डिंग पे छद भी बना रहा चाहिए ना ओके सथोड़ा नियू स्टाइल में च्छद भी बन गया अरे ऐसा चाथ मिले हर जगा में ऐसा घर देखे आप लोग मैं तो कभी नहीं देख को कि सर मजा क्यों कर लिए पढ़ाने का काम है पढ़ाओ कि क्या करे दिमाग खराब हो जाते हैं कभी करें ओके तर यह नियू है नियू मॉडल थोड़ा सा पागला टाइप का बना है ठीक है सच चलेगा ऐसा घर भी मैंने कभी नहीं देखा फिर आज मैं देख लिया तो य पार्टनर्स के बीच में जो वॉटेवर आपके बीस्नेस बनता था इनके बीच में पार्टनर्स के बीचमें जो इस पुराना पाटनर्स के बीच में जो वाटेवर क्या हो रहा है संद ऐसका इंत्री में प्राबलम ने प्राइन पूराना पाटनर्सी बिजनेस में जो लाइबिलीटी हैं ने सर्फ यह लायबिलीटी अनलिबिटेट है सब उसमानों कि किसको ले लिए और फट्री ठीए आय आयन श्याशिश शोवेग आवाज आ रहे है मेरा अब आयन श्याशिश तिनो 1932 में अपना बिजनिस बना गया है ठीक है साथ चलो सर आयन भी देख लो ऐसे आयन देखने में आयन गुस्सा मत होना तर मैं गुस्सा करूं का तो आप क्या कर लोगे कंप्यूटर के अंदर से ठीक सर डिस इस आयन कि दिस इस शोविक थेक्व तो अग्दम पागल की तरह नाच रहा है और यह कौन है सर यह है और ही रो तो है तुटक है अपना ही रो की दिदेख आए बाह यह सर्थ पता नहीं यह कहां का इंसान है पिड मेरे इंसां में तो मेर आट ड्राइंग का कलाकारी ऐसा ही होता है जो भी हो तो यह तीनों कौन है यह तीनों पार्टनर है ठीक है तो यह तीनों पार्टनर कब का पार्टनर्शिप बनाए है 1932 एक के हिसाब से अब इसलों का जनम तो 2000 के बाद में होआ होगा या ही 30 के 98-99 हो सकता है जो जो से मेरे की साथ 2,000 बाद के यह सभी किON तो एक 1932 के हिसाब से यह लोग कंपणी बना सकता है पार्टनर्शिप बना सकता है इस में लोग का प्रोग्लिम क्या है जो भी लायबिलिटी होगा अ सब बिजनेस करेगा तो लोन तो लेगा ना सर इन बिजनेस को करने के लिए लोग लोन तो लेगा अरे लोन कौन नहीं लेता तो इनके बिजनेस में लाइबिलिटी है कुछ बानो दस क्रोड का अभी दस क्रोड का लाइबिलिटी जितना है इनके एसेट का जो भालूशन है लिए फर एक्वाइब आठ खुरोड का ऐसे बेचके मिलेगा आठ क्रोड लेकिन लाइबिलिटी है मार्केटे में दस क्रोड किसी करन से ऐसा हो गया है सर बिजनेस ढूब गया है या फिर प्रॉब्लम है तो ऐसे सिटुशन में यह जो एक्स्टा दो क्रोड है सर यह दो क्रो दो के आपने म्ट्री बिजनेस किया था विजिकल आपको और छिएंग खोली आपको देना पड़े गा तो इस आप चेक कररे हो और इसमें हो दीख रहा है बैलंसीट में कि इधी साइड में लेभिलिटी है म्यें आकांट हों कर लाओं है यह आपका हो रहा है एइट क्रोड का क्या कर रहे ऑफ सबके सब्रेदि में परिसे ज़ित है यि skilled दस क्रोड का लाइबिलिटी है तो क्या स्मयाशिश आयायन सोवेक इनके परस्टनल प्रॉपर्टी से यह दो क्रोड लिया जाएगा कि नहीं लिया जाएगा कि है सर्फ कि सबको लगता है हाँ या ना कि क्या लगता है दस क्रोड का लाइबिलिटी है आठ क्रोड मिल रहा है बागी दो क्रोड मिसिंग है तो क्या स्नियाशी शायन सोविक के प्रॉपर्टी में पर्सिनल प्रॉपर्टी में हाथ लगा जा सकता है सर पर्सिनल प्रॉपर्टी बिजनिस का प्रॉपर्टी में बात तो जो बन रहा ह तो दिखी रहा है मैं कह रहा हूं कि इन लोग का जो पर्सनल ऐसे यह लोग बना है इतना दिन बिजनेस करके से फार एक्जांपल 20 यर्स और मोर बिजनेस किया पार्टनर्शिप बिजनेस में होगा ना एकदम पर्सनल प्रॉपर्टी से लिया जाएगा दो क्रोड तो यह इस पांव का लाइबिलिटी इक एकोल्स टू पांटर्स का लिया है पांटर्स ग्यूसके लिये उतना एकवल लाइबल है एकओ लाइबल तो तो डाट DR पी नाम से आपको पता चल रहा होगा कुछ थेक्स्टा बेनेफिट है लाइबिलिटि लिमिटेड है मतलब फांब का ला है परसनल लायबिलिटी नहीं तो पार्टनर्स उतनी के लिए हcessoए जितना बूब बिजणी करने के टाइम पे अपना शेर के लिए वह पार्टनर्स का जो भी capital था जो वह busff के ताइम पर बोल के रखा था कि मैं इतना लाइबिलिटी लेने के लिए रेडी हूं तर मतलब अलब बिजनेस को थोड़ा सा सौफिस्टिकेटेड वे में बना गया है इस फिलिंग लाइक कंपणी कंपणी को भी ऐसा सुवीदा मिलता है जिसमें कंपणी अगर मार्केट से लोन लेगा सेम इस सेम अगर कंपणी मार्केट से लोन लेता है दस क्रोड का और कंपणी के पास ऐसेड है आट क्रोड का तो यहां पर कंपणी को बेनिफिट यह है कि कंपणी क्रोड का जो अमौंट बच रहा है यह परसिनल प्रोपर्टी से नहीं लिया जा सकता है यह परकां का जो मेंबर जह बहुद यहां पर प्री है लेकिन ऐसे केसे में लोन इतना असा नहीं तो बैंक वाले को समझ में आ जाएगा तो वह भी लोन देने के टाइम के तो पार्टनर्स के जो भी पार्टनर्स है जैसे कि स्नया शिशायन और सोविक इनके परसिनल प्रपर्टी में तो बैंक हाथ निलगा सकता तो जो भी होगा तो ठीचनल परटनर्स के प्रति जतना लाइबल है उतना लाइबलेटी ही लेगा मतब्ड़ फाम का लाइबलीटी नॉट इकोल्स तू पार्टनर्स का परसिनल प्रपर्टि में हाथ नहीं लगा सकते हैं थोड़ा सा आराम LLP को मलता है, थोड़ा सा रिलाक्स कर सकता है यह लोग, compared to पुराने आक्ट, तो इसमें क्या हो गया, बिजनेस को थोड़ा सा इजीनेस फिल नहीं हुआ सर, हाँ सर, ये सर, बिजनेस को इजीनेस आया की नहीं आया, बताओ, मतलब 1932 में तो थोड़ा रिस्क ही लग रहा है न, कि अगर बाइचान संसोद, मतलब रीपे नहीं कर पाए, तो मेरा जो भी amount of liability है, अगर company से नहीं मिलेगा, तो मेरे घर से लिया जाएगा, नयाशीर सोच रहा है, आयन भी सोच रहा है, पर LLP के case में, आप limited liability हो, तो फिर आपका personal property में हाथ नहीं लगेगा, तो आप उतने ही liability लोगे, जितना आपने बोला था, जितना आपने business के time पे बोला था, और उसी हिसाब से bank भी आपको loan provide वे देगा, मतलब सिंपल बात है सर, unlimited liability में partners या members, company के case में बोलते है members, और partnership farm के case में, क्या बोलते हैं, क्या बोलते members, members का limited liability का मतलब यही होता है कि company का है, company के जमीन से, company के asset से दो, ठीक है, say for example, आपके पास, एक balance sheet है, company का होता है न से balance sheet, या farm का balance sheet है, अब balance sheet में company का जो भी liability है, जो भी assets है, अब company का assets से ही आप ले सकते हो, limited liability के case में, किसी का personal property में नहीं हाथ लगा सकते है, because limited liability है, simple बात ह SM, LLP Act में भी बता जा रहा है, और companies act में, अगर, companies act में, अगर वो company, limited liability concept में बना है, तो, ठीक है, क्योंकि companies act में आपके पास, दोनों options होते है, limited liability options भी होते हैं, limited liability options भी होते हैं, एक guaranteed वाला concept भी होता है, ठीक है, मैं वह बाद में बताता हूं, but point समझ में आया की नहीं है, स समझ में यह नहीं, इतना मुझे बताना सर, किसी को कोई doubt है सर, किसी के मन में यह easiness के बारे में कोई doubt है, इसमें easiness कहां हो गया, सर आप घर में पतब, चैन की नेंद सोते हो, इसमें और क्या मुलिम पतब खराब बात ही, कि आपका, आप अचानक एक दिन सुनते हो, कि आप दे लिया के सोते हो, ठीक है, जिस घर में आपका families रहते हैं, अब मुश्किल में पढ़ जाओगे ना, कम से कम भाई, सर के उपर जो छत है, वो तो fix है ना, तो इसमें थोड़ा सा सकून मलता है सर, तो need has been filled for a new corporate form and will provide a alternative to the traditional partnership with unlimited personal liability, ठीक है, जो पुराने सिस्टेम में unlimited personal liability वा करता था, on one hand and the statute-based governance structure of the limited liability company on the other hand, in order to enable professional expertise and entrepreneurial initiative, ताकि business करने में लोगो को डर ना लगे, entrepreneurial initiative लेने में लोगो को और मजा आ जाए, इसलिए combined level में organize and operate in flexible, innovative and efficient manner पे LLP Act 2008 को बनाया गया, thus LLP has a form of business organization, is an alternative corporate business vehicle, अतरव आपको feeling company वाला ही आएगा, it provides the benefits of limited liability but allows its members the flexibility of organizing their internal structure as a partnership based on mutually arrived agreement, the LLP form enables entrepreneurs, professionals and enterprises, provide service of any kind of engaged in scientific and technical disciplines to form commercially efficient vehicle suited to their requirement, going to the flexibility in its structure and operation, the LLP is a suitable vehicle for small enterprise and for investment by venture capital, small level का जो भी business बनने के लिए LLP Act बहुत ही helpful एक vehicle के तरह काम करते हैं सर्थ, limited liability partnership का मतलब अगर एक बार मैं आपको बता दू, इसका meaning and concept में अगर मैं दो मिनिट बात कर लू, तो इतना देर से मैं जो भी कहानी आप लोगो को सुनाया, उस कहानी में आपको कुछ तो मतलब कंपनी बनाने की तरह ही feeling है आपके अंदर, that not only gives the benefit of limited liability at low compliance, मतलब low compliance मतलब बहुत ज्यादा legal ज्हंजट नहीं है, not like company, company में थोड़ा legal ज्हंजट ज्यादा है, इसलिए CS का काम company level में थोड़ा ज्यादा होता है, LLP को CS रखने का भी जरूरत नहीं है, वो easily business कर सकता है, but allows its partners the flexibility of organizing their internal structure as a traditional partnership, मतलब business का structure traditional होगा, but business का benefit company जैसा होगा, the LLP is a separate legal entity, एकदम सर, आपका जो भी LLP firm होगा, जैसे की PwC को ही सोच लो, या फिर बल्ले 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 नहीं, क्या धावा था, bypass धावा, sorry, बल्ले धावा भी एक होता है, ठीक है, bypass धावा, वो भी LLP था, बिजनेस का internal structure traditional way में, but business का जो benefit है, वो company के तरह, LLP एक separate legal entity है, and while LLP itself will be liable for the full extent of its assets, the liability of the partner will be limited, partners का liability को limited कर दो, तब जब भी business में कोई problem हो जाए, तो partners की asset पे हाथ लगाने का जरूरत भी नहीं कोई समझे, business के asset से ले सकता है, क्योंकि separatical entity है, आप LLP से जो लेना चाहते हो लो, but personal asset में हाथ मत लगाना, यह company, limited liability company के case में भी same to same rule follow होता है, LLP as a separatical entity and business organizations is an alternative corporate business form that gives the benefits of limited liability of a company and the flexibility of a partnership, partnership यह भी flexibility आते हैं, और limited liability को company के तरह फिलिंग आता है, since LLP contents elements are both corporate structure as well as partnership, basically यह hybrid हो गया सर, जिसके अंदर business तो partnership में ही चल रहा है, क्योंकि company में तो shareholder होता है, है ना सर, company में क्या होता है, company में आप लोग कभी सुने हो कि company का partner है, company में क्या होता है, company में members होते है, company में shareholders होते है, लेकिन यहाँ पर क्या हो गया, यह hybrid क्यों बोल रहे हैं इसको, simple concept है, company से क्या लिया गया, LLP business में partnership का भी कुछ part लिया गया, जैसे कि internal structure, उनमें वो लोग flexible partnership, partnership के तरह ही काम करेगा, पार्टनर का जो भूमी का है, जो mutual concept है, वो partnership business का है, और company का benefit क्या मिल रहे है इनको, वो limited liability वगेरा जो है, जो company benefit लेता है न, यह सब concept कपणी से लिया गया है, तो company का यह सब limited liability वाला character और partnership business का, यह partner का character लेके बन गया, LLP, तो बन गयाना सर, hybrid nature, जिसके अंदर company का भी nature हो, corporate culture भी दिख जाएगा, और traditional partnership business का भी मज़ा उठा सकते हैं, तो इसी लिए, यह business करने में थोड़ा सा easiness देगा, ठीक है, और इसी लिए सर, ease of doing business पे, ease of doing business में, इंडिया का ranking भी day by day, अच्छा बनते जा रहा है, करेंटली इंडिया, ease of doing business में 63rd positions में है, और इसके मज़ा का बात क्या है सर, लास्ट 5-6 सालों में, इंडिया का ease of doing business, वर्ल्ड में, बहुत ही अच्छा ranking लाया है सर, सर, क्या बात करते हो, तो 2014 के आसपास में आप डेटा चेक करोगे, अगर worldwide दिखो, तो ease of doing business में, ये, सारी सर, ये तो आपका statewide हो गया, समझ रहे हो ना सर, ये country के अंदर statewide data है, जहां business करना सबसे बहतरीन है, ठीक है, तो इस तरह से list बना हुआ है, बेट सर मैं आपको country wise list दिखाना चाहता, लोगों सार्थ, ये मिल गया मुझा, सर मैं जो भी show कर रहा हूं कि आप लोगों को दिखाई दे रहा है, जो कि मैं बार बार आपको बोल रहा हूं, कि किसी भी देश को अगर develop करना है, एकोनोमी का जो भी बात है, उसमें ease of doing business बहुत जरूरी है, ऐसे ही CMA ने इतना job create नहीं कर दिया, ऐसे ही CMA का इतना demand नहीं बढ़ रहा है, ऐसे ही CS पढ़ने के पीछे लोग पागल नहीं हो रहा है, अगर ease of doing business में आसानी नहीं होता, तो फिर CS, CS, CMA या फिर stock market को लेके, लोगों के अंदर इतना पागल पन भी नहीं दिखता, Saudi Arabia 62, India 63, लेकिन सर अगर आप तीन साल पुराना data देखो, 130 में था, New Zealand तो 1 में था, 1 में ही है, फिर इंडिया को दिखो, 130 में था, 63 में आ गया, from 130 to 63, 2014 के टाइम पे 142 में वहा करता था इंडिया, वहां से इंडिया आपने आपको लास्ट 5 साल में, 6 साल में, 63rd पोजिशन पे लेकिया, इसके पीछे यह सब LLP वगेरा के भी बहुत बड़ा हाथ है, Companies Act का बहुत बड़ा हाथ है, तब भी जाके Corporate Law आपके लिए इतना important बन जाता है, LLP Act इतना important बन जाता है, बोलो सर, बोलो, कुछ बात पलने पढ़ रहा है, क्या मैं कुछ जल्दी में समझा रहा हूँ, क्या आप लोग को समझ में दिक्कत हो रहा है, सर, बोलो सर, ठीक है, ऐसे नहीं बनता है country, दिक्टा नहीं है, बिकोज देखने के लिए आँखे का जरूरत होता है, फिलिंग्स का समझ होना चाहिए, बहुत दोग पुछते हैं, कि कहां development हो रहा है, तुमको क्या पता development क्या होता है, तुमारे घर का development तुम्हें समझ आता है क्या, घर का development समझ आता है सबको, इतना बड़ा देश है, इतना बड़ा size है, कैसे समझोगे, इतना बड़ा country, 135 क्रोड के आबादी, हां development समझने के लिए, जो point of view और जो knowledge चाहिए न, वो knowledge होना चाहिए, तभी जाके आप समझ सकते हो, एक country के अंदर development किस तरह से हो रहा है, मजाक चल रहा है थोड़ी, हां, ये कोई family है क्या, चार जन का, अभी का अभी समझ जाओगे, कि किस तरह से development है या नहीं, किसको नौक लिमेरा, किसको नहीं, it's a big area, sir, सबसे important क्या है न, हमारे देश में समझने में लिक्कत यह हो जाता है, कि हमारा देश का size जितना है, उसके हिसाब से हमारा population थोड़ा भीड़ जादा है, इतनी सी जगा में 135 क्रोड से भी जादा लोग रहते हैं, अगर आप China के साथ compare करना चाहते हो, तो आपको China का size के बारे में knowledge होना चाहिए, अब यही चीज़ में अगर China में जाके पूट करूँ, यह रहा सर चाइना और यह रहा इंडिया, कितना इंडिया आज आएगा सर चाइना के अंदर बताओ, समझ रहे सर, चाइना में कितना लोग रहते हैं, 1500 क्रोड लोग रहते हैं, बस हमसे 15 क्रोड ही जादा, बट इसका size देखो, हमसे दो गुना है, तो compare करने से पहले, थोड़ा समझा करो, ठीक है, ठीकिन सर, फिर भी हमें करना पड़ेगा, फिर भी हमें करना पड़ेगा, बिकोज हमारे लिए चैलेंज और थोड़ा जादा है, चैलेंज हमारे लिए और जादा है, ठीक है, उपर से चाइना का थ्रेट, कश्मीर का एक हिस्सा लेकि रखा है, औरोना चलका एक हिस्ता लेने के लिए पागल बंती कर रहा है ठीक है मतलब उपर से पाकिस्तान को बढ़का रहा है एक लाइन बना है पाकिस्तान से यूरोप आफ्रीका के साथ ट्रेड करने का जानते हैं न सर बहुत कुछ कहानी है बोलते बोलते ठक जाओंगा आप ठकोग ले तो लिए यह को भी हमारे आटिजिप खल रहा है और इसी का नतीजा है यह सब एक-एक आक्ट बेसिकर लिए आप basically देश का development के लिए जो economy का development के लिए जो business strategy है वो strategy पढ़ रहे हो सा Since LLP contains elements of both corporate structure as well as partnership structure, LLP is called hybrid between a company and partnership So, क्या क्या हो गया LLP के अंदर? New form of legal business entity with limited liability alternative corporate vehicle allows the partners the flexibility of organizing their internal structure अच्छर लपी इसलब विल लाइबल फॉर फूल एक्सिंट ऑफ इस असेट अन लिएबिलिटी आप पार्टनर विल भी लिमिटेट तो पार्टनर को थोड़ा चयां की नेंद मिल सकता है थोड़ा सकून की नेंद मतब थोड़ा पीस्पूल स्लिप मिल सकता है घर में कुछ नहीं कमसे कर मेरा जो घर है यह तो मेरा लेकिए नहीं जाएगा यह शांती है पाटनर्शिप बिजने लेल पी बिजनेस में जैसे की नॉर्मल जो पाटनर्शिप है उसमें नहीं मिलता था बॉड़ी कॉर्पोरेट का कॉंसेट होता है सर इंपोर्टन कुछ देफिनेशन से सेक्शन 2D में बता गया है इतमीं से कंपनी अस डिफाइन इंसेक्शन 3 अप दी कंपनी से इंडिया में बिजनेस करते हैं उसको भी मान लेंगे जैसे की सर जैसे की जैसे की प्राइस वाटर कुपर हाउस है प्राइस वाटर कुपर यह जो हमारा PwC है ये भी तो LLP है पड़ी क्या ये LLP इंडिया में बना है सर अलो क्या ये PwC इंडिया में बना हुआ है नहीं सर ये तो UK based company है है ना headquarters in London, England, UK तो एरिया सर वॉल्ड वाइट करता है हमारे देश में भी इसका business है हमारे देश में भी इसका business है स्केंडल भी है स्काम भी किया हुआ है ये देखो सर वर्ल्ड में इतना सारा countries में इनका offices है आप लोग भी ऐसे companies में काम करने का मौका ज़रूर ले सकते हैं अच्छा results करके सभी को मौका मिल रहा है सीए का opportunity थोड़ा ज्यादा है obviously एक है मैंने आपको सीए में का opportunity भी दिखाया इविन सीए इस कभी opportunity देवाई दे बढ़ रहा है प्राइस वाटर प्राइस वाटर यह कहां का office है पता नहीं इजीप्ट का South Africa Germany पेरू office देखके अंदर में कुछ हो रहा ज़रूर होगा but office is not the issue सा आपको कहना चाहता हूं कि इनका business बहुत बड़ा सड़ा business चलता है पाट्रेश मतलब बिसिकली क्या काम करते हैं अकाउंट्स का audit का ठीक है तो आप सीए बनके सीए में बनके भी ठीक है इवन ग्लोबल आजका लोग ग्लोबल डिग्री भी लेना चाहते हैं बट इंडिया में भी काम करने का मौका मिलेगा दोनों एक साथ करो सीए करके आपक चाहिए इंडियन चाहिए इंडियन चाहिए इंडियन चाहिए चाहिए कॉस्ट और इट बगेरा करने है तो बहुत सारा काम बताओंगा जर बताओंगा सब बता दूंगा एलल्पी रिजिस्टर अंडर इंकॉर्परेट आउटसाइड इंडिया एक कंपनी पार्टर्शिप पार्टर्शिप पीच ते सेंडल गॉंब माइं नॉटिफिकेशन इन ऑफिचल गेजट स्पेसिफाइए इन इस भी हाप मतब बैसिकली जो भी एलल्पी रिजिस्टर है एलल्पी एक्ट के थ्लों से वह बॉड़ी कॉर्पोरेट माना जाएका मतलब होता है कंपणी इस हीरी या देखो ना बॉडी कॉर्पोरेट का डेφिछिंशन 1956 एक्ट कंपणी सेक्शन 13 में बोला गया है सेक्शन टू सबशेक्शन अंतर लिया जा सकता है और किसको किया यह नहीं जा सकता तो मैसेमिन आपको बदाएं jobs के बारे में कहा गया है section 2 subsection e में business include every trade profession service occupation designated partner section 2 subsection j designated partner means any partner designated as such pursuant to section 7 मतलब जो भी business में partner बन रहा है simple बात है entity मतलब जो business करते हुची को entity कहते है section 2 subsection k में बोला गया है entity means any body corporate and includes for the purpose of section 18, 14, 47, 49, 50, 52, 53, a firm set up under the Indian partnership in 1932 वो भी इसमें अंदर आ जाता है financial year के बारे में तो आप लोग जानती हो कि हमारे देश में financial year जो होता है वो 1st April से 31st March तो यहां पर भी बोल दो से relation to LLP means a period from 1st day of April and 31st day of March of the following year however in case of LLP incorporated after 30th day of September of a year the financial year may end on the 31st day of March of the next year following that year मतब अगर कोई LLP 30th day of September मतब 3 September के बाद किसी साल में बनता है financial year may end मतब उसका financial year end माना जाएगा 31st day of March of the year next following that year मतलब simple बात ऐसा नॉर्मली तो एप्रिल थर्टी एफर्स से 31st मार्च अगर कोई किसी का business incorporated हो रहा है 30th September वो तो उसका financial year माना जाएगा 30th September से लेके सिंपल है सिंपल है सिंपल 30th September से लेके 31st मार्च बतब 30th September 2020 में अगर बन रहा है तो 30th September 2020 औरेंड हो जाएगा 31st मार्च 2021 बस यही बात कह रहा है न्यू कंपनी के केस में ऐसे ही होता है चलो देख लेते हैं इस फैनेंचल यह बीफिटींट ऑक्टबर 2017 तो 31st मार्च 2019 बात को समझो मतब यह वाला कॉंसेट को समझो सर्कि इसका फैनेंचल यह के बारे में क्या कहा गया है तो वेरी इंपोर्टेंट कॉंसेट सब इनक्रप्रेट वा 15th October 2017 को ठीक है 15 October 2017 2017 के बाद आपके पास मार्च कब आएगा मतब 18 में आएगा देन 19 में आएगा तो 18 का मार्च को एंड नहीं माना जाएगा इसका फैनेंचल यह एंड माना जाएगा 31st मार्च 2019 मैंने जो एक्जाम्पल अभी बना रहा था वो मैंने थोड़ा गलत बोल दिया था सारी सारी मतब 30 सैप्टेंबर में जैसे यह बिजनेस अगर स्टार्ट हो रहा है तो इसका फैनांशाल यह सब्सक्राइब लोग को समझ आ रहा है तो अगर न्यू बिजनेस है तो इसको एक एक्स्टा यह मिलता है मतब सेप्टेंबर अगर बन रहा है यह 15th ओकर 2017 में बन रहा है then financial year may be from 15th October 2017 to 31st March 2019 ठीक है the income tax department has prescribed uniform financial year from 1st April to 31st March of next year in keeping with the income tax law the financial year of LLP should always be from 1st April to 31st March each year यह income tax के साथ सभी को चलना पड़ता है सर ठीक है because income tax इसी को financial year मानते है और इसी लिए सभी के लिए financial year इसी तरह से बिल्ड किया जाता है similarly आपके पास foreign LLP के बारे में कहा गया section 2 subscription M में it means a LLP formed incorporated or registered outside India which establishes a place of business within India रैसे की PwC limited liability partnership section 2 subscription M में कहा गया है limited liability partnership means a partnership formed and registered under this act an LLP agreement section 2 O में कहा गया है it means any written agreement between the partners of the LLP or between the LLP and its partners which determine the mutual rights and duties of the partners and their rights and duties in relation to that LLP and partner के बारे में कहा गया है section 2 subscription Q में in relation to a LLP means any person who becomes a partner in the LLP in accordance with the LLP agreement तो basically these are simple some definitions but आप लोग प्लीज definitions को एक बार घर में go through करो ठीक है definitions को थोड़ा सा याद भी रखना होगा और कौन सा section में कौन सा definitions बोला गया है प्लीज एक बार याद रखना ठीक है फिर मैं next class में आप लोगों क्लास में लेकिन तब तक मैंने जितना पढ़ाया और जितना मैंने अगर आप लोग ज़्यादा भी पढ़ना चाहते हों आप आप लोग एक टोपेन करके इंस्टीट का यह मैं आप लोगों को शेर कर दोंगा अब आराम से बैठे बैठे इसको पढ़ो और फिर जो भी डाउट हो मुझे next class में कुछ पीछत्ते हो लेकिन घर में पढ़ना बहुत ज़रूरी है नहीं तो समझ नहीं आएगा भूल जाओगे साथ बोलते बोलते बहुत कुछ बोल दिया अच्छा नताशा तुम्हें समझ में आया नताशा बॉझेगे चीज है ओके तोड़ा गोत्रों करना सर ठेक है सोविक आयन मननान प्रि किया हुआ कि नहीं विशाल बोलो सब्सक्राइब कि यह सब्सक्राइब करता हूं तो आप लोग प्लीज एक बर बोथ रूख कर लो ठेक है फिर कोई डाउन तो मुझे नेक्स क्लास में पूछो और जो भी पॉर्शन कारेक्टर वगेरा का थोड़ा बाकी रह गया मैं नेक जानी है रिखेशन एक है ऑक्राइब क्लीज टूखेश और जो पूछो और तो पूछो ओके सब्सक्राइब करते हैं और पर नहीं और जो चुटर बाइज बाइज और जई ने कि आ अ बनारी अधा रॉन कर्या पहला ना भैक्सीन आचे शेकेंड वैक्सीन आम इना कलके सौकले क्वास का कुद्ध पार वोना आचा मोने कुरे रिकॉर्डिंग टानी ने भी ताले थीग आचा